1980 में जब बना महमान बन कर किसी के घर जाए बेटा दुरवादे पे देखो कौन आया है असलाम लेकुम जाजा खैरू वालेकुम सलाम बेटा अबबा है घर पे जी जी घर पे है आओ अंदर चलें असलाम लेकुम मेरे लंगोटिया यार खैरू कैसे हो अल्ला दिता आपसे मिले हुए तो काफी अर्सा हो गया हाँ यार बेटो चाचु जी चाचु जी बेटा खड़े खड़े मेरा मुझ क्या देख रहे हो इतने अर्सबात तेरा चाता खैरू आया है जाओ बकरा जिबा करो ठीक है अबबा अभी जिबा करवा देता हूँ अल्ला दिता भाई इतने साल हो गए मगर मजाल है कि आपके मेमान निवाजी में थोड़ी सी भी कमी आई हो ना ना खैरू कैसी बाते कर रहे हो मेमान तो अल्ला की रहमत होते हैं और अपना रिज्क साथ लाते हैं आज तुम्हारा आखरी दिन है क्योंके हमारे घर चाचा खैरू आया हुआ है वो तुझे भून भून के खाएगा अच्छा चाचा खैरू और सुनाए घर बार कैसा है बिलकुल अपने अबे पे गए हो बेटा तुम्हारे अबे ने तुम्हारी तरबियत में कोई कमी नहीं चोड़ी अलहमदोलिला घर में सब कोई ठीक है पुराने वक्तों में महमान के घर आते ही सब ऐसे खुश हो जाते थे जैसे उनके घर किसी बड़ी दरगा का पीर आ गया हो पुराने वक्तों और आने वाले कल की महमान नवाजी में कितना फार्क होगा वो तो आगे आपको पता चल ही जाएगा या आलला तेरा लाक लाक शुकर है ठीक है आला रिता भाई आप मुझे इजादत दें चलता हूँ और हाँ मेरे दोनु भतीजू को मेरे सलाम कहना दोजार चानिस हुए जब बंदा महमान बन कर किसी के घर जाए हाए कोई घर पे महमान अपना रिज्क खुद लेकर आया है डैटी डैटी बाहर कोई तरवादे पे आया है जाओ देखो कौन है डैटी बहर चाचा खैर आया हुआ है उससे कहो के डैटी घर पे नहीं है क्या चाचा खैर आया हुआ है अभी अबबा मुझे काम के लिए बोलेगा इससे पहले मस्जिद के लिए निकल जाता हूँ क्या हो गया आला टीते भाई के घर को आई तो कोई महमान नवाजी के लिए दरवाजे तक नहीं आया चाचा खैरा अबबा कह रहा है मैं घर पे नहीं हूँ आप चले जाओ क्या अबबा कह रहा है मैं घर पे नहीं हूँ ये क्या माजरा है, मुझे अंदर चल कर देखना पड़ेगा मैंने चाचे खेरे को बोल दिया, अबा कह रहे मैं घर पे नहीं हूँ उई पागल, ऐसे नहीं बोलना था, वो अंदर आ जाएगा, तुम कहीं भाग जाओ, मैं अंदर छुप जाता हूँ या क्या जमाना आगिया है, पहले लोग महमानों को देखकर बक्रे तक जबा कर देते थे, आज महमानों को देखकर भाग जाते हैं, या ला इनको तुफीक इनायत फर्मा जैसे जैसे वक्त गुजरता गया लोगों के दिलों में महमानों के लिए इज़ती खतम होती गई अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे शेयर करना मत बुलिएगा अल्हानी के बाँ